जहाँ ये चुनाव होना था नौकरी के ऊपर, रोजगार के ऊपर, बेरोजगारी के ऊपर, महंगाई के ऊपर, वहीं MODI जी ने इस चुनाव प्रचार को जो है मटन मछली के ऊपर, मंगलसूत्र के ऊपर भैंस ले जाएगी विपक्ष का मुजरा, न जाने कैसे ऐसे ऐसे मुद्दों पे ले जाके टांग दिया है। कहीं ना कहीं भारत का लोकतंत्र एक ऐसे तबले पे नाच रहा है जिसमें कोई मुद्दा ही नहीं है। हर बार प्रधानमंत्री MODI एक ऐसा मुद्दा छोड़ते हैं जिसमें काम की कोई बात नहीं होती है। और इसी प्रकार कल उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी को कोई भी नहीं जानता था जब तक कि उन पर कोई फिल्म नहीं बनी थी। देश में चुनाव चल रहे हैं और कल प्रधानमंत्री MODI ने एक नया बयान दिया है। अपने इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा है कि गांधी जी को कोई नहीं जानता था जब तक कि उन पे कोई फिल्म नहीं बनी थी। ये अपने आप में एक चुटकुला भी हो सकता था और चुटकुला है और ये Twiter पे ट्रेंड भी कर रहा है। महुआ मोइत्रा ने ये कहा है कि गुजरात दंगों के पहले भी MODI जी को कोई नहीं जानता था। जहां ये चुनाव होना था नौकरी के ऊपर, रोजगार के ऊपर, बेरोजगारी के ऊपर, महंगाई के ऊपर, वहीं MODI जी ने इस चुनाव प्रचार को जो है मटन मछली के ऊपर, मंगलसूत्र के ऊपर भैंस ले जाएगी विपक्ष का मुजरा, न जाने कैसे ऐसे ऐसे मुद्दों पे ले जाके टांग दिया है। कहीं ना कहीं भारत का लोकतंत्र एक ऐसे तबले पे नाच रहा है जिसमें कोई मुद्दा ही नहीं है। हर बार प्रधानमंत्री MODI एक ऐसा मुद्दा छोड़ते हैं जो कि काम का, जिसमें काम की कोई बात नहीं होती है। और इसी प्रकार कल उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी को कोई भी नहीं जानता था जब तक कि उन पर कोई फिल्म नहीं बनी थी। CONGRESS को कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए था। शायद उनको ये जानकारी नहीं कि विश्व के 100 से भी ज़्यादा देशों में गांधी जी की मूर्ति लगी हुई है। और उन्होंने 30 सितंबर 2018 को अपने ही मन की बात के प्रोग्राम में ये बात कही थी कि मार्टिन लूथर किंग और नेल्सन मंडेला जो हैं उनके विचारों की शक्ति महात्मा गांधी से आती है। तो क्या कारण है कि जो नरेंद्र MODI को इस बारे में पता नहीं है कि वो कब से जानते हैं महात्मा गांधी को या नहीं जानते हैं, इस बारे में हमें शायद एक रिसर्च करनी होगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने Twiter पे ये ट्रेंड किया है कि नरेंद्र MODI को जो है गुजरात दंगों के पहले कोई नहीं जानता था। देश में अभी चुनाव बाकी हैं, एक चरण का चुनाव बाकी है और शायद उनके पास मुद्दे नहीं हैं, तो इसी कारण वो अपने लगातार, उन्होंने अभी एक इंटरव्यू का दौर चला चला रखा है। सुधीर चौधरी ने अभी अपने एक प्रोग्राम में कहा कि प्रधानमंत्री MODI ने इकहत्तर इंटरव्यू दे दिए हैं रीजनल प्रिंट मीडिया को, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को, सारे चीज़ों को लेके वो कई इंटरव्यू कर चुके हैं और राहुल गांधी ने अभी तक कोई भी इंटरव्यू नहीं किया है। और इन इंटर, इन इंटरव्यू में अब जब उन्हें कोई नई बात बोलने को नहीं रही है, तब वो जाके ये कह रहे हैं कि महात्मा गांधी को इस देश में, विश्व में कोई नहीं जानता है, जबकि ये बात बिल्कुल गलत है। आइंस्टाइन ने कहा है कि आने वाली पीढ़ियों को शायद ही कभी विश्वास हुआ कि महात्मा गांधी नाम का एक व्यक्ति हुआ करता था जो कि हाड़ मांस का होगा। और जब 1931 में वो गोलमेज सम्मेलन के लिए इंग्लैंड गए थे तो उस समय जो है इंग्लैंड के पत्रकारों ने यह लिखा था कि एक जो है धोती में, लंगोट में लिपटा हुआ इंसान जो है वो जो है सम्राट से मिलने जा रहा है। तो गांधी जी के बारे में बहुत सारे लोगों ने लिखा है, उन पर बहुत सारी किताबें लिखी गई है, लेकिन शायद नरेंद्र मोदी को ये बात पता नहीं थी और इसीलिए कहीं ना कहीं उन्होंने अनजाने में ये बात कही या जानबूझ के कही, तो उनके पास कोई मुद्दा नहीं है। इस तरह से वो लगातार एक ऐसी बातें कर रहे हैं जिससे कि काम की बात चुनाव में ना हो सके। और भारत में अभी तक चौदह प्रधानमंत्री हुए हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले ऐसे प्रधानमंत्री होंगे जो कि ऊल जुलूल बातों के लिए विख्याति प्राप्त रहेंगे पूरे विश्व में भारत के प्रधानमंत्री के तौर पर। और जो 2024 में चुनाव चल रहा है इसमें उनके पास कोई काम का मुद्दा तो नहीं, बस उन्होंने जब अपने चुनाव की शुरुआत की थी तो 400 सीटों के नारे के साथ की थी, लेकिन आज ये चुनाव जहां पहुंचा है तो आज आकर उन्होंने ये कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी ने यह कहा है कि महात्मा गांधी को इस देश में वो फिल्म बनने से पहले कोई नहीं जानता था, जबकि रिचर्ड एटनबरो उन्नीस सौ बासठ में ही आकर पर, नेहरू जी से उसमें के तत्कालीन प्रधानमंत्री से मिले थे और इस पर फिल्म बनाने की बात कही थी और जाकर यह फिल्म उन्नीस सौ बेरासी में बनी और इस फिल्म को देखने के बाद दुनिया ने उन्हें और बहुत ज़्यादा जाना, जो कि कई लोग उन्हें नहीं जानते होंगे, हो सकता है ऐसा कुछ, लेकिन इस बात में कहीं कोई सच्चाई नहीं है कि गांधी फिल्म बनने के पहले महात्मा गांधी को कोई नहीं जानता था। खैर, जब नरेंद्र मोदी इतिहास के पन्ने पे आएंगे तब उन्हें कितने लोग जानेंगे, ये एक प्रश्न का विषय है। और अभी देश में चुनाव एक जून को बाकी है, उसके बाद हम देखते हैं कि इस पे क्या बात हो सकती है। नमस्कार, धन्यवाद।